हाय एवरीवन, मैं हूं फ़िज़ा खान और आप सभी का मेरे चैनल स्टडी विथ मी में स्वागत है। तो अगेन मैं आप लोगों के लिए एक न्यू स्टोरी लेकर आई हूं और स्टोरी के थ्रू हम लोग अपनी इंग्लिश रीडिंग को इम्प्रूव करते हैं, क्योंकि जिनकी इंग्लिश वीक है, जिन्हें रीड करने में प्रॉब्लम होती है, उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है स्टोरी रीडिंग। और स्टोरी रीडिंग के थ्रू हम लोग अब कुछ नए वर्ड्स की मीनिंग भी जानते हैं, हमें कुछ न्यू वर्ड्स की मीनिंग भी सीखने को मिलती है। तो आइए आज की स्टोरी का टाइटल देखते हैं। आज की स्टोरी का टाइटल है the fox, the fox and the mask, यानी लोमड़ी और मुखौटा। A fox who was roaming alone, यानी एक लोमड़ी, हु वॉज यानी जो था, रोमिंग यानी घूम रहा था, यानी एक लोमड़ी जो घूम रहा था। रीच्ड नियर आ विलेज, यानी घूमते हुए, अकेले घूमते हुए पहुंचा करीब के एक गांव में। He saw the window of a house open and finding no one, यानी ही सॉ उसने देखा, द विंडो यानी खिड़की देखा, ऑफ अ हाउस यानी एक घर के खिड़, एक घर का खिड़की देखा, ओपन यानी खोला, एक घर के खिड़की को खोला, एंड फाइंडिंग नो वन यानी और नहीं पाया किसी को, वन यानी किसी को यानी कोई को नहीं पाया, फाइंडिंग का मतलब होता है पाना, यानी उसने एक घर के खिड़की को खोलकर देखा और वहाँ कोई भी नहीं था। क्रैप्ट इनसाइड द हाउस, यानी क्रैप्ट का मतलब होता है चोरी छुपे, दबे पांव घुसना, तो चोरी छुपे घुसा, इनसाइड यानी में, द हाउस यानी घर में चोरी छुपे वो घुस गया। He started fidgeting with the things laying in the room, वो शुरू हो गया फिजिटिंग यानी बेचैन होना, चुलबुलाना, मेन फिजिटिंग की मीनिंग यही है, लेकिन यहाँ पे फिजिटिंग यानी छेड़छाड़ करना भी है, तो छेड़छाड़ करना यानी छेड़ छेड़छाड़ करने लगा, तो वो शुरू हो गया छेड़छाड़ करना यानी छेड़ छेड़छाड़ करने लगा, विद द थिंग्स यानी चीज़ों के साथ, लेइंग यानी पड़े हुए, इन द रूम यानी कमरे में पड़े हुए चीज़ों के साथ वो छेड़छाड़ करने लगा। Actually it was an actor's house, यानी एक्चुअली असल में, इट वॉज यानी वो, वो था, एन एक्टर्स हाउस यानी एक अदाकारे का या अभिनेत्री का घर था। He rummaged through the wardrobe and pulled out many things new to him, यानी उसने छानबीन की या उथल पुथल करके ढूंढना। रमेश का मतलब होता है उथल पुथल करके ढूंढना या छानबीन करना। तो उसने छानबीन की थ्रू द वार्डरोब यानी अलमारी के थ्रू छानबीन की एंड पुल्ड आउट यानी खींचा बाहर, यानी चीज़ें जो बाहर, चीज़ें जो अलमारी में थी उन चीज़ों को बाहर निकाला। मेनी थिंग्स यानी बहुत सी चीज़ों को न्यू टू हिम यानी नई, उसने नई चीज़ों को। तो इस पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ कि वो एक असल में एक अदाकारी का घर था और उसने छानबीन की अलमारी के थ्रू और उसने बहुत से नई चीज़ों को बाहर निकाला। मेनी है तो यानी बहुत से चीज़ें, यानी बहुत सी चीज़ों को उसने बाहर निकाल दिया, बहुत से नई चीज़ों को उसने बाहर निकाल दिया। There were sticks, makeup kits, false moustaches and beard, theatrical outfits etcetera. E T C का मतलब होता है एक्सेट्रा, यानी वहाँ थी छड़ी, स्टिक्स यानी छड़ी वगैरह थी, मेकअप किट्स यानी मेकअप के जो किट थे वो थे, फॉल्स मस्टैशेस यानी नकली मूछ, मस्टैशेस का मतलब होता है मूछ, यानी नकली मूछ थी, और बियर्ड यानी दाढ़ी थी, थिएट्रिकल यानी नाटकीय आउटफिट यानी लिबास, यानी नाटकीय लिबास थी वगैरह वगैरह। He looked at those stuffs curiously and scattered them on the floor, यानी ही लुक्ड उसने देखा, एट those stuff यानी उन चीज़ों को देखा, स्टफ का मतलब होता है सामान, चीज़ या सामान को दिलचस्पी से देखा। क्यूरियसली का मतलब होता है दिल, दिलचस्पी से या अजीब तरीके से देखा। Scattered them on the floor और बिखेर दिया, स्कैटर्ड मतलब बिखेर देना, फैला देना, तो बिखेर दिया देम उन्हें ऑन द फ्लोर यानी फर्श पर यानी ज़मीन पर उन्हें फैला दिया, यानी उसने उन चीज़ों को अजीब तरीके से देखकर ज़मीन पर फैला दिया। His hands fell upon a mask यानी उसके हाथों पर पड़ा या गिरा, अपॉन यानी पर, अपॉन का मतलब होता है पर, तो उसके हाथों पर पड़ा आ मास्क यानी एक मुखौटा यानी एक नक्शा पड़ा, यानी उसके हाथ एक नक्शा लगा या एक मुखौटा लगा। The mask was of a monster यानी मास्क था यानी मुखौटा था एक मॉन्स्टर का, यानी एक राक्षस का मुखौटा था। It was large, beautifully decorated and looked lively यानी ये था लार्ज यानी बड़ा था, ब्यूटीफुल्ली खूबसूरत, डेकोरेटेड यानी खूबसूरती से सजा हुआ, एंड लुक्ड लाइवली यानी और दिखा जिंदा, यानी वो मुखौटा बिल्कुल दिखने में बड़ा, खूबसूरती से सजा हुआ और जिंदा लग रहा था।
He held it in its paws and exclaimed यानी ही हेल्ड उसने पकड़ा इट उसे इन इट्स पॉज यानी अपने पंजों में पकड़ा एंड एक्सक्लेम्ड यानी और खुशी से झूमने लगा। एक्सक्लेम्ड का मतलब होता है खुशी से झूमना। तो उसने अपने पंजों से उसे पकड़ा और खुशी से झूमने लगा। आह what a beautiful head यानी अरे वाह, क्या खूबसूरत हेड है, यानी कितना खूबसूरत सर है। सच नाइस कलर्स यानी इतना अच्छा कलर है। सच का मतलब होता है ऐसा वैसा या इतना उतना, इस तरह से सच की मीनिंग है। तो सच नाइस कलर यानी इतना अच्छा कलर है, इतना अच्छा रंग है। But it hasn't got a brain यानी लेकिन ये नहीं है। इट देखिए यहाँ हैजेंट है तो हैजेंट का मतलब हैज़ नॉट है। तो but it hasn't got a brain यानी लेकिन ये नहीं है गॉट अ ब्रेन यानी इसमें नहीं, उसने नहीं पाया ब्रेन यानी उसमें दिमाग नहीं पाया, गॉट का मतलब पाया। तो लेकिन उसमें उस, उसमें ब्रेन दिमाग नहीं पाया।
तो ये जो मुखौटा है, इस मुखौटों, मुखौटे को पाकर वो खुश तो हुआ बहुत, उसने खुशी से चिल्लाया कि बहुत खूबसूरत है, बहुत अच्छे से सजा हुआ है, बिल्कुल ज़िंदा लग रहा है, लेकिन इसमें तो ब्रेन ही नहीं है, इसमें तो दिमाग ही नहीं है।
तो आइए स्टोरी का मोरल देखते हैं। तो इस स्टोरी का मोरल है some people though having huge bodies have very poor judgement यानी सम पीपल यानी कुछ लोग, दो यानी हालांकि या भले ही, दो का मतलब होता है हालांकि या भले ही, तो कुछ लोग भले ही बड़े बॉडी के होते हैं यानी बड़े शरीर के होते हैं, लेकिन वेरी पुअर जजमेंट, लेकिन उनके जजमेंट यानी उनका अंदाज़ा बिल्कुल ख़राब होता है, बहुत ख़राब होता है। तो इसका मतलब है कि ये जो जानवर है ये बड़ा तो है दिखने में, लेकिन इसका दिमाग बिल्कुल बेकार है, इसका दिमाग सही से, इसका जजमेंट यानी इसका अंदाज़ा बिल्कुल बेकार है, क्योंकि इस मुखौटे की इस मुखौटे को देखकर वो समझा कि वो असली है और इसे देखकर खुश हो गया था, तो इसलिए इस तरह का मोरल है यहाँ पे। तो आज मैं आप लोगों को बता दूं कि ये स्टोरी जो है मेरी ख़त्म हो चुकी है, बिल्कुल एंड हो चुकी है। अब मैं न्यू स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। मैं न्यू बुक लाई हूँ, तो इस स्टोरी में तकरीबन वन थर्टी एट स्टोरीज़ है, जिसमें मैंने thirty eight, one thirty eight story upload की है यूट्यूब में, और उसमें से कुछ लास्ट के वीडियोस जो है, लास्ट मतलब आज से हफ्ता पंद्रह दिन पहले मैंने कुछ एक दो वीडियो जो है डबल डबल अपलोड की है क्योंकि मेरे पास वक्त नहीं था और मैंने नए नई बुक जो है वो ख़रीदी नहीं थी। तो इस वजह से मैंने मजबूरी में एक दो वीडियो जो है डबल डबल डाल दी थी। बट अब मैंने बुक ख़रीद ली है और अब मैं आप लोगों के साथ नए बुक की स्टोरी जो है आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो आप लोग इंतज़ार करना नेक्स्ट वीडियो का। मैं शॉर्ट स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ तो अब जो स्टोरी वो थोड़ी लॉन्ग होगी, थोड़ी लॉन्ग होगी, ज़्यादा नहीं, क्योंकि मैं शॉर्ट स्टोरी ही ढूँढने में इतना वक्त लगा दी। मैं ढूंढ रही थी शॉर्ट स्टोरी बुक, बट वो नहीं मिल रहा था, बट अब मिल गया है। और क्योंकि मैं, मेरा टाइम इसी में चला जाता है बिल्कुल आप लोगों को समझाने में। अच्छे से मैं चाहती हूँ कि मैं आप लोगों से जो भी स्टोरी शेयर करूँ उसको बिल्कुल अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँ, ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए कि वो स्टोरी कहना क्या चाहता है। तो इसलिए मुझे शॉर्ट स्टोरी मैं लाती हूँ ताकि आप लोगों को मैं अच्छे से समझा पाऊँ। और
तो किसी ने मुझे कमेंट करके कहा कि मैं डेली वीडियो अपलोड करूँ, तो सबसे पहले मैं उनको थैंक यू कहना चाहती हूँ कि उन्होंने मुझे कहा कि मैं डेली वीडियो अपलोड करूँ, उसके लिए थैंक यू.
बट मैं कोशिश करूँगी, मैं इंशाअल्लाह मैं ज़रूर कोशिश करूँगी, बट अभी मुझसे नहीं हो पाएगा क्योंकि आ, मेरे मेरी एक फ़ैमिली है और मुझे उन फैमिली को मैनेज करना होता है। मेरा दो मेरे दो बच्चे हैं, उसे मुझे मैनेज करना होता है और मेरा एक छोटा बेटा है, वो बहुत ज़्यादा परेशान करता है, बिल्कुल वक्त नहीं निकाल पाती हूँ मैं। अभी जो मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ अभी रात के डेढ़ बज रहे हैं, तो इसलिए मुझे बहुत प्रॉब्लम होती है। बट मैं इंशाल्लाह ज़रूर कोशिश करूँगी कि मैं डेली अपलोड करूँ। अगर डेली नहीं हो पाया तो मैं हर अल्टरनेट डे पे ज़रूर वीडियो अपलोड करूँगी। तो आई होप कि आप लोगों को आ, मेरी वीडियो पसंद आती है। अगर पसंद आती थी अगर पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। बाय।